नमो नमः प्रिय विद्यार्थियों, संस्कृत की टेस्ट सीरीज में फिर से आपका स्वागत करते हैं। आज हम आपको यहाँ पर संज्ञा प्रकरण के अंतर्गत अगली क्लास लेकर आए हैं। इससे पहले मैंने जो क्लासें अपलोड की हैं उनको आप अवश्य देखें। आज मैं आपको बताऊंगा संज्ञा प्रकरण के अंदर कौन-कौन से मोस्ट प्रश्न हैं आपके, जिसमें आपको प्रयत्न से संबंधित होंगे। इसके अलावा और जो आपके इसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट जैसे संज्ञा इत्यादि से संबंधित प्रश्न बन सकते हैं उनको मैं आपको समझाऊंगा। पहले जो एग्जाम में आ चुके हैं उनको भी बताऊंगा और जो आने की संभावना है वो भी आपको समझाए जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास शुरू कर लेते हैं। इसलिए सबसे यही रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे कि सारी क्लासेज आप तक पहुंचती रहें सबसे पहले दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए मित्रों, पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं और ये रहा हमारा पहला प्रश्न। स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा, संज्ञा प्रकरण के अंतर्गत हम आपको बता रहे हैं पहला प्रश्न। देखिए प्रश्न को पढ़ते हैं। लघु सिद्धांत कौमुदी के अनुसार आभ्यंतर प्रयत्नों की संख्या कितनी मानी गई है? ये हमारा प्रश्न है मित्रों। लघु सिद्धांत कौमुदी के अनुसार आपको बताना है जो हमारे आभ्यंतर प्रयत्न होते हैं उनकी संख्या कितनी मानी गई है। ऑप्शन है तीन, चार, पांच और ग्यारह। तो इसका सही उत्तर बताना है, तो बताइए क्या होगा। अपना अपना आंसर सोच के रखें जिससे खुद का मूल्यांकन हो सके। बताइए। तो इसका राइट आंसर मैं बता रहा हूं दोस्तों, से, यानी कि पांच। हमारे लघु सिद्धांत कौमुदी के अनुसार आभ्यंतर प्रयत्नों की संख्या पांच होती है। या फिर ये प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है, वरदराज आचार्य जी के अनुसार आभ्यंतर प्रयत्न कितने माने जाते हैं, तब भी उत्तर आपका पांच होगा। लघु सिद्धांत कौमुदी के अनुसार पूछें तब भी उत्तर आपका पांच होगा। ठीक है, अब पांच के नाम बता रहा हूं मैं, आप सुन सकते हैं। स्पृष्ट, ईषद स्पृष्ट, ईषद विवृत, फिर विवृत और पांचवा संवृत। ऐसे हमारे टोटल पांच हो जाते हैं, ये आप ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न नंबर दो, अधोलिखित में से कौन सा आभ्यंतर प्रयत्न व्यंजन वर्णों से संबंधित नहीं है? बहुत ही अच्छा, यानी आपको ये छांट कर बताना है कि इनमें से कौन सा आभ्यंतर प्रयत्न व्यंजन वर्णों से संबंधित नहीं है। तो ऑप्शन है स्पृष्ट, ईषद स्पृष्ट, ईषद विवृत और संवृत। ये चार ऑप्शन है, एक सही बताना है। तो देखिए दोस्तों, इसका मैं सही उत्तर बता रहा हूं। सही उत्तर है इसका द, समृद्ध।
क्योंकि जो संवृत हमारा अभ्यंतर प्रयत्न है ये व्यंजन वर्णों का कभी नहीं होता है, ये होता है आपका स्वरों का, ठीक है। और स्वरों के अंदर भी हमारा जो ह्रस्व आकार होता है उसका होता है। अब कब होता है उसके लिए भी दो कंडीशन ध्यान रखनी होती है। यदि हमारा जो ह्रस्व ए है, जो ह्रस्व ए है, यदि ये प्रयोग की स्थिति में है, प्रयोग यानी कि किसी शब्द के अंदर है जिसको हम काम में ले रहे हैं, वाक्य के अंदर काम में ले रहे हैं, ठीक है ना, बोलने में काम में ले रहे हैं, तो प्रयोग की स्थिति में है, उस स्थिति में इसका नाम होगा संवृत। और यदि यही आपका ह्रस्व ए यदि प्रक्रिया दशा के अंदर है, प्रक्रिया की स्थिति में है, तब इसका नाम हो जाएगा विवृत। प्रक्रिया स्थिति में यह विवृत कहलाएगा, ठीक है। जैसे राम धन अवतारः, इस स्थिति को हम प्रक्रिया स्थिति कहते हैं। तो आप समझ गए होंगे एक की स्थिति क्या है। और बाकी आप देख रहे हैं स्पृष्ट, स्पृष्ट आपका व्यंजन वर्णों का होता है, स्पृष्ट होते हैं आपके स्पर्श वर्णों की, ईषद स्पृष्ट होते हैं आपके अंतःस्थ वर्णों की, और ईषद विवृत ऊष्म वर्णों की। ऐसे आप ध्यान रख सकते हैं, ठीक। आगे चलिए, अगला प्रश्न है तीन नंबर, ह्रस्वस्यावर्णस्य प्रयोगे खाली स्थान दिया हुआ है, यहां पर क्या आएगा ये आपको बताना है। ऑप्शन है विवृत, संवृत, संवृत विवृत, ईषद विवृत। बताइए, ह्रस्वस्यावर्णस्य प्रयोगे यानी ह्रस्व अवर्ण जो है उसको प्रयोग की स्थिति में हम क्या कहते हैं, प्रयोग की स्थिति में उसको हम क्या नाम से पुकारते हैं, ऐसा आप समझ सकते हैं इसको। तो अभी अभी हमने आपसे कहा कि प्रयोग की स्थिति में ह्रस्व ए आपका संवृत कहलाता है, तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाता है, ठीक है। ह्रस्वस्य वर्णस्य प्रयोगे संवृतम भवति, ठीक है। इसका मतलब है कि ह्रस्व ए का लौकिक व्यवहार में प्रयोग की स्थिति में संवृत प्रयत्न होता है। कौन सा होता है? संवृत प्रयत्न होता है, ठीक है, ऐसे। चलिए मित्रों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार, प्रश्न को देखते हैं। राम रामधन अवतारः, इस स्थिति में रेखांकित ए कौन सा आभ्यंतर प्रयत्न माना जाता है, यानी यहां पर कौन सा आभ्यंतर प्रयत्न माना जाएगा। बात को समझना, ये जो हमारी स्थिति है रामधन अवतारः, इस स्थिति में आपको बताना है यहां पर जो रेखांकित हमने किए हैं ए को, ह्रस्व ए को, तो इस स्थिति में कौन सा आभ्यंतर प्रयत्न माना जाएगा। ऑप्शन है विवृत, संवृत, संवृत विवृत, ईषद विवृत। बताइए, तो यहाँ पर माना जाएगा, उत्तर हो जाएगा ए, यानी कि इस स्थिति में जो हमारा ह्रस्व ए होगा उसको कहेंगे विवृत। मैंने आपसे पहले भी बताया कि यदि हमारा ह्रस्व ए प्रक्रिया की स्थिति में है, यानी प्रोसेस में चल रहा है, कंप्लीट नहीं हुआ है, उस स्थिति का नाम होगा विवृत। और जब प्रयोग की स्थिति में है, ठीक है, उसको हम प्रयोग में ले रहे हैं, तो प्रयोग की स्थिति में हमने जस्ट इससे पहले बताया था समृद्ध कहलाता है। क्या कहलाता है? समृद्ध। ठीक है, आगे चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, स्पर्श वर्णों का आभ्यंतर प्रयत्न है, यानी स्पर्श वर्णों का कौन सा आभ्यंतर प्रयत्न होगा? ऑप्शन है ईषद स्पृष्ट, स्पृष्ट, ईषद विवृत या विवृत। बताओ क्या आंसर होगा इसका? तो देखिए फ्रेंड्स, इसका मैं उत्तर बता रहा हूं। इसका उत्तर है बे, यानी कि उसको हम कहेंगे स्पृष्ट। मैंने आपको बताया था अभी स्पृष्टम प्रयत्नम स्पर्शानाम, यानी जो हमारा स्पृष्ट है आभ्यंतर प्रयत्न, ये स्पर्श वर्णों का होता है। किसका होता है? स्पर्श वर्णों का। और स्पर्श वर्ण आप जानते होंगे, कादयो मावशाना स्पर्श, क से लेकर के म तक के वर्ण स्पर्श कहलाते हैं। इनकी संख्या कुल 25 होती है। कितनी? 25। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब देखो अगला हमारा सवाल है क्वेश्चन नंबर 6, ये वर्ण का कौन सा आभ्यंतर प्रयत्न है? ये वर्ण का आपको आभ्यंतर प्रयत्न बताना है कि ये वर्ण का कौन सा आभ्यंतर प्रयत्न होगा। तो बताइए, ऑप्शन है ईषद स्पृष्ट, स्पृष्ट, ईषद विवृत और विवृत। बताओ, ये वर्ण का बताना है सिर्फ आपको, बताइए। तो देखिए ऑप्शन इसमें आप देख लो अच्छे से और राइट आंसर छांट के बताइए। चलिए आपने देख लिया होगा, मैं आपको आंसर बता रहा हूं। इसका आंसर है आपका ए नंबर पे, यानी ईषद स्पृष्ट है। क्या है? ईषद स्पृष्ट। ईषद स्पृष्ट होता है दोस्तों, किसका होता है? अंतःस्थ वर्णों का होता है। ईषद स्पृष्टम अंतस्थानाम। अब अंतःस्थ वर्णों के अंदर ये, वे, रे, ले, ये चार वर्ण आते हैं। ठीक है, तो ये का हो जाएगा आपका आभ्यंतर प्रयत्न ईषद स्पृष्ट। ठीक है, ऐसे आप ध्यान रखेंगे तो जरूर आपका आंसर सही होगा। इन्हीं में से प्रश्न आपके आएंगे घूम फिर करके। चलिए अगला सवाल देखते हैं, 7 नंबर सवाल को पढ़िए। ईषद विवृत प्रयत्न किस वर्ण का नहीं है? ईषद विवृत जो हमारा आभ्यंतर प्रयत्न है वो कौन से वर्ण का नहीं है, ऐसे आपको बताना है। तो ऑप्शन में दिया हुआ है श, श, स, ऋ, इनमें से ये बताना है कि जो ईषद विवृत है वो किसका नहीं होगा। देखो श का होगा, बिल्कुल होगा, ईषद विवृत तो होता ही है भाई। ईषद विवृत जो होता है वो ऊष्म वर्णों का होता है मित्रों। किसका होता है? ऊष्म वर्णों का होता है। तो ऊष्म वर्ण में आपका ये श आ रहा है, ये भी श आ रहा है और ये भी से आ रहा है, लेकिन लिरी नहीं आ रहा है। तो लिरी हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि लिरी तो मित्रों स्वर के अंतर आता है और स्वरों का अभ्यंतर प्रयत्न तो विवृत होता है, विवृतम स्वराणाम, ठीक। तो ये तो इसमें कभी नहीं आएगा। तो ईषद विवृत के अंदर तो ऊष्म वर्ण आते हैं और ऊष्म वर्ण चार वर्ण होते हैं, श, श, स, ह, इनको कहते हैं ईषद विवृत, ठीक है ना। ऐसे तो राइट आंसर हो जाएगा दे। चलें आगे, चलिए आगे देखते हैं मित्रों। अब चलिए दोस्तों अगला हमारा प्रश्न है आठ नंबर प्रश्न को देखते हैं। बाह्य प्रयत्न कितने होते हैं या बाह्य प्रयत्न कितने हैं? ये एकदम आसान सा प्रश्न है। ऑप्शन है आठ, ग्यारह, नौ और दस। बताइए, तो राइट आंसर हो जाएगा ग्यारह, क्योंकि आप सब जानते ही हैं क्योंकि हमारे जो बाह्य प्रयत्न होते हैं वो ग्यारह होते हैं और आभ्यंतर आपके पांच माने जाते हैं, ठीक है ना। चलिए अब देखते हैं, मैं आपको एक बार नाम बता देता हूं इनके, जिससे कि आपको पता रहेगा कि इनके नाम कौन-कौन से हैं। ग्यारह के नाम बता रहा हूं, आप सुन लीजिए। ग्यारह में जैसे एक तो होता है विवार, एक होता है श्वास, एक होता है अघोष, एक होता है समार, एक होता है नाद, एक होता है घोष, ठीक है। इसके बाद में एक होता है अल्पप्राण, एक होता है महाप्राण। कितने हो गए? आठ हो गए। इसके बाद में हमारे तीन वैदिक स्वर होते हैं, उदात्त, अनुदात्त और स्वरित। ये टोटल हमारे कितने हो जाते हैं? ग्यारह हो जाते हैं। इनको कहते हैं बाह्य प्रयत्न। क्या कहते हैं? बाह्य प्रयत्न। ठीक है मित्रों, चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न, महाभाष्यकार पतंजलि के द्वारा बाह्य प्रयत्नों के कितने भेद बताए गए हैं? इसमें आपको केवल महाभाष्यकार के अनुसार ही बताना है कि कितने उन्होंने माने हैं। तो देखिए ऑप्शन देख लीजिए, आठ, ग्यारह, नौ और दस। करेक्ट आंसर आपको बताना है कि कितने इन्होंने माने हैं। तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स ए, यानी कि पतंजलि जी ने बाह्य प्रयत्न आठ माने हैं। कितने माने हैं? आठ। अब आठ क्यों माने हैं वो भी मैं बता देता हूं, और कौन से माने हैं वो भी समझ लो, सुन लीजिए। महाभाष्यकार पतंजलि के द्वारा बाह्य प्रयत्न आठ बताए गए हैं।
इन्होंने उदात्त अनुदात्त व स्वरित को स्वीकार नहीं किया है मित्रों। तो तीन हटा दीजिए आप ग्यारह में से, तो आठ बच जाते हैं। जो वैदिक स्वर हमने बताए उदात्त अनुदात्त व स्वरित, उनको ये स्वीकार नहीं करते हैं, क्योंकि उनके मत के अनुसार स्वरों के उच्चारण में आंतरिक यत्न की भी अपेक्षा होती है, इसीलिए उन्होंने इनको स्वीकार नहीं किया है, इसलिए उनके अनुसार आठ ही माने जाते हैं, ऐसा आप समझ सकते हैं। ठीक, आगे चलिए। व्यंजन वर्णों से संबंधित कितने बाह्य प्रयत्न हैं? ये भी बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। व्यंजन वर्णों से संबंधित आपको बताने हैं बाह्य प्रयत्न कितने हैं। तो ऑप्शन है दस, नौ, ग्यारह और आठ। बताओ कितने बाह्य प्रयत्न हैं जो कि व्यंजन वर्णों से संबंधित हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आठ, यानी कि दे आठ हैं हमारे व्यंजन वर्णों से संबंध रखने वाले बाह्य प्रयत्नों की संख्या आठ है मित्रों। कितने हैं? आठ। अब आठ कौन से हैं मैं आपको बता देता हूं। वैदिक स्वर वाले तीन को छोड़ दीजिए, बाकी बचे कुचे सारे ही बच जाते हैं आठ। यानी उदात्त अनुदात्त व स्वरित को छोड़ दो तो बचे हुए हमारे जो होंगे वो आठ होंगे, जिसमें विवार, श्वास, अघोष, स्मार, नाद, घोष, अल्पप्राण, महाप्राण, ये हमारे टोटल आठ हो जाते हैं। ठीक है, ऐसे चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। अगला है हमारा ग्यारह नंबर, कौन सा बाह्य प्रयत्न हर्ष वर्णों का है? यानी हर्ष वर्णों का आपको बताना है, हर्ष वर्णों का कौन सा होगा? समार, नाद, घोष या फिर सभी? बताइए, बाह्य प्रयत्न बताना है हर्ष वर्णों का। तो हर्ष वर्णों का बाह्य प्रयत्न होगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा सभी। यानी हर्ष वर्णों का समार भी होता है, नाद भी होता है और घोष भी होता है, ये तीनों ही होते हैं। मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, एक लाइन है संस्कृत में, हशः शमारा नादा घोषाश्च, अर्थात समारनाद घोष हर्ष वर्णों के बाह्य प्रयत्न हैं। ठीक है, यदि हर्ष वर्ण का कोई भी वर्ण आपसे पूछा जाता है कि भाई बताइए, जैसे कि आपका है है, अब है हर्ष में आता है तो बताइए है का बाह्य प्रयत्न क्या होगा। अब ऑप्शन में यदि समारनाद घोष में से तीनों में से कोई एक है तो एक आंसर लगाएंगे, यदि तीनों ही दे रखे हैं तो तीनों ही आंसर होगा आपका, क्योंकि इनके तीन तीन बाह्य प्रयत्न हैं, कोई एक नहीं है, तीन तीन है। समझ गए बात को? ऐसे। और हर्ष प्रत्याहार के अंदर जितने भी वर्ण आ रहे हैं उन सभी को इसमें शामिल किया जाता है, ऐसा आप इसको ध्यान रखिए दोस्तों। ठीक है ना।
अगला सवाल आगे चलिए।
अगला सवाल है बारह नंबर, कौन सा वर्ण महाप्राण वर्ण नहीं है? ये भी बहुत ही आसान है, महाप्राण वर्ण कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। ऑप्शन है ख, के, श और ह। बताइए। तो सिंपल है, इसका आंसर हो जाएगा आपका बे वाला, यानी कि के वर्ण जो है हमारा, ये के वर्ण मित्रों किसमें आता है? अल्प प्राण में आता है। किसमें आता है? अल्प प्राण में आता है। ये महाप्राण नहीं होता। अब महाप्राण कौन से होते हैं? महाप्राण में आपका दूसरा और चौथा वर्ण आता है फ्रेंड्स, सभी वर्गों का। और अल्प प्राण के अंदर पहला, तीसरा और पांचवा आता है। पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण आता है। इसके लिए संस्कृत में एक पंक्ति चलती है, अल्पप्राण के लिए है वर्गाणाम प्रथम तृतीय पंचम यणश्च अल्पप्राणः। ठीक है, यानी वर्गों का प्रथम, तृतीय, पंचम, ठीक है, और यण, ये अल्पप्राण है। इसके अलावा महाप्राण के लिए पंक्ति चलती है वर्गाणाम द्वितीय चतुर्थौ शलश्च महाप्राणाः। ठीक है, तो वर्गों के दूसरे और चौथे वर्ण जितने भी हैं और शल प्रत्याहार के अंदर जितने भी वर्ण हैं उनको हम महाप्राण की श्रेणी में रखते हैं, ऐसा आप समझें, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं फ्रेंड्स। अगला प्रश्न है, सवर्ण संज्ञा विधायक सूत्र का चयन करो। जिससे सवर्ण संज्ञा होती है उस सूत्र को छांटना है। तो ऑप्शन है नाझलौ तुल्यास्य प्रयत्नम सवर्णम अनुदित सवर्णस्य च प्रत्ययः तपरस्तत्कालस्य। आपको छांट कर बताना है किससे सवर्ण संज्ञा होती है। तो ऑप्शन हमारा हो जाएगा इसमें सेकंड वाला करेक्ट, बे, ये वाला आंसर हमारा एकदम सही है। तुल्यास्य प्रयत्नम सवर्णम सूत्र से सवर्ण संज्ञा होती है। मैं इसका आंसर बता देता हूं, उत्तर मतलब अर्थ बता देता हूं कि जिन वर्णों के उच्चारण स्थान व आभ्यंतर प्रयत्नों एक दूसरे के समान होते हैं वे वर्ण परस्पर सवर्ण कहलाते हैं, ऐसा आपको समझना है, ठीक है ना। अगला सवाल, अगला सवाल है चौदह नंबर, निम्न में से किसका चिन्ह नहीं होता? यह भी बहुत ही अच्छा सवाल है, आपको बताना है कि किसका चिन्ह नहीं होता। हम बात कर रहे हैं वैदिक स्वरों की, क्योंकि वैदिक स्वरों के चिन्ह होते हैं, लेकिन इसमें पूछ रहे किसका नहीं होता है। तीन वैदिक स्वरों में से ऐसा कौन सा है जिसका चिन्ह नहीं होता है कोई भी? ऑप्शन है स्वरित, उदात्त, अनुदात्त या फिर कोई नहीं है।
बताइए। तो चलिए मैं बता देता हूं, इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है उदात्त, यानी कि बे। उदात्त का कोई भी चिन्ह नहीं होता, समझ गए। अब बचे हमारे दो, अनुदात्त और स्वरित, इन दोनों के चिन्ह होते हैं, इन दोनों के चिन्ह होते हैं। अब अनुदात्त का क्या चिन्ह होता है मैं आपको बता रहा हूं। अनुदात्त का चिन्ह होता है दोस्तों, आपने देखा होगा किसी वर्ण के नीचे एक खड़ी रेखा, ऐसे आड़ी रेखा पड़ी रहती है इस तरीका से, ठीक है। जैसे हमने लिखा है अरवांग, तो हमने ए के नीचे एक रेखा नीचे पड़ी हुई दिख रही है आपको, ये ए के नीचे अंडरलाइन से जो हो रहा है ना, इसी को हम कहते हैं चिन्ह, अनुदात्त का चिन्ह। और इसको बोलते हैं क्षितिज रेखा। क्या बोलते हैं? क्षितिज रेखा। समझ गए बात को? ऐसे आप समझ लेना, ये चिन्ह जो है हमारा किसका है? अनुदात्त का है। तो अनुदात्त जो स्वर होता है उसका चिन्ह इस तरह का होता है और उदात्त का कोई चिन्ह नहीं होता। इसके बाद में है हमारा एक स्वरित, स्वरित का भी चिन्ह होता है। अब स्वरित का चिन्ह कैसे होता है देख लीजिए। स्वरित का चिन्ह होता है जैसे हमने लिखा क्व, तो इसके ऊपर आपको इस तरीका से लाइन मिलेगी, ऊपर ऊपर मिलेगी इस तरह से खड़ी रेखा होती है इसमें, ऐसे कैसी होती है, इस तरह का खड़ी रेखा होती है इसमें, समझ रहे ना। देखो मैं ऊपर बता रहा हूं, यहां ऐसे खड़ी रेखा होती है। तो ये खड़ी रेखा जो होती है इसको कहते हैं ऊर्ध्वाधर रेखा, ऊर्ध्वाधर रेखा। इस तरह की रेखा को देख के समझ जाना कि यह स्वरित स्वर है। कौन सा है? स्वरित। स्वरित कौन सा स्वर होता है? जो उदात्त और अनुदात्त से मिश्रित होकर बनता है, वही होता है हमारा स्वरित स्वर। ऐसे आप समझ गए होंगे, ठीक है ना मित्रों।
सवाल है पंद्रह नंबर, आगे बढ़ते हैं।
चलिए सवाल को पढ़ते हैं। प्रत्येक व्यंजन के कितने बाह्य प्रयत्न होते हैं? बताइए, प्रत्येक व्यंजन के कितने बाह्य प्रयत्न होते हैं, ये हमारा प्रश्न है। तो आपको बता दें ऑप्शन है चार, तीन, दो, एक। बताओ प्रत्येक व्यंजन के कितने बाह्य प्रयत्न होते हैं? इन ऑप्शंस में से छांट के बताना है आपको। तो इन ऑप्शन में आपको जो करेक्ट आंसर लगाना है वो है ए। क्या होगा? ए, यानी कि चार होते हैं। क्या होते हैं? चार। क्या है चार? ये हमारे क्या है? बाह्य प्रयत्न है प्रत्येक व्यंजन की। कैसे भाई? जैसे आपके व्यंजन में या तो विवार, श्वास, अघोष, इनमें से तीन में से कोई एक होगा, या फिर समारनाद घोष, इन तीन में से कोई एक होगा, ठीक है ना। और इनके अलावा अल्पप्राण या महाप्राण, उनमें से कोई एक होगा। ऐसे करके तीन और एक चार हो रहे हैं, तो हमारे चार हो सकते हैं। कितने हो सकते हैं? चार हो सकते हैं। बात को समझना आप, ठीक है ना। ऐसे हम केवल बाह्य प्रयत्नों की बात कर रहे हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा चार। आगे चलिए अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, प्रत्येक स्वर के कितने बाह्य प्रयत्न होते हैं? अब प्रत्येक स्वर के पूछ रहे हैं, तो स्वर के बताने हैं। ऑप्शन है दो, चार, तीन और पांच। तो बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर मैं बता रहा हूं दोस्तों, यहां पर हो जाएगा चार, यानी कि बे आंसर आपका एकदम सही है। हम बात कर रहे हैं स्वरों की, यानी स्वर के टोटल जो हमारे बाह्य प्रयत्न होते हैं, ठीक है, वो कितने होते हैं फ्रेंड्स? प्रत्येक स्वर के, प्रत्येक स्वर के कुल चार होते हैं, कुल तो चार होते हैं। यदि प्रयत्न की बात करें तो कुल चार हैं, लेकिन यदि यहां पर स्पेशल बाह्य प्रयत्न की बात करें, केवल बाह्य प्रयत्न की पूछें, तो बाह्य प्रयत्न तो टोटल तीन होंगे दोस्तों। इसको समझो थोड़ा सा आप, देखो बाह्य प्रयत्न स्पेशल तीन है, ठीक है, मैंने बाह्य प्रयत्न का ही पूछा है, तो आप इस जगह आंसर तीन लगाएंगे। क्या लगाएंगे? तीन, ये इससे आंसर लगाएंगे। और चार मैंने क्यों लगाया है भाई? चार का फंडा ये है मित्रों, चार तब होंगे जब आपसे पूछा जाएगा कि कुल कितने प्रयत्न होते हैं, ठीक है, कुल प्रयत्न कितने होते हैं। तो यहां पर तीन तो बाह्य प्रयत्न होते हैं और एक हमारा आभ्यंतर प्रयत्न होता है, तो तीन और एक दोनों जुड़ जाएंगे तब हमारा चार आंसर होगा। तो चार आंसर आपका तब होगा जब प्रश्न में बाह्य या आभ्यंतर ऐसा नहीं जुड़ा होगा, डायरेक्ट पूछा जाएगा कि प्रत्येक स्वर के कितने प्रयत्न हो सकते हैं या कितने प्रयत्न होते हैं, तब आंसर आपका चार होगा। ऐसे आप इसको समझिए, ठीक है ना, क्लियर? ऐसे, क्योंकि भाई आप जानते हैं कि एक तो हमारा स्वर का भी तो होता है, अरे बाह्य आभ्यंतर प्रयत्न भी तो होता है एक, तो आभ्यंतर प्रयत्न एक जुड़ जाएगा, ठीक है। इसके अलावा बाह्य प्रयत्न आपके हमने बताया कि तीन होते हैं स्वर के, उदात्त अनुदात्त और स्वरित, और एक आपका आभ्यंतर में हो जाएगा, जैसे स्वरों में विवृत होता है कि नहीं, तो चार हो गए कि नहीं, ऐसे, इसलिए चार हैं। लेकिन बाह्य प्रयत्न स्पेशल पूछे जा रहे हैं तब तो आपका आंसर तीन ही देना है। तो यहां पर इस प्रश्न में तीन आंसर देना है, चार नहीं देना है, ठीक है ना, क्लियर। अगला सवाल है हमारा, देखिए सवाल नंबर सत्रह, आंतरतम्य परीक्षा में सहायक होते हैं। आंतरतम्य परीक्षा में सहायक कौन होते हैं, ये आपको बताना है। ऑप्शन है आभ्यंतर प्रयत्न, उच्चारण स्थान, स्पृष्ट वर्ण और बाह्य प्रयत्न। बताओ करेक्ट आंसर बताना है आपको। आंतरतम्य परीक्षा में कौन सहायक होते हैं? इसका राइट आंसर है द, यानी बाह्य प्रयत्न होते हैं। आंतरतम्य परीक्षा में बाह्य प्रयत्न सहायक होते हैं। अब आपको यह समझना है कि आखिर आंतरतम्य परीक्षा क्या होती है, तो मैं आपको समझा रहा हूं, अच्छे से समझ लीजिए।
देखिए, जब दो वर्णों में, ठीक है, जब दो वर्णों में आभ्यंतर प्रयत्न समान नहीं होने पर सवर्ण संज्ञा नहीं हो, ठीक है, तो उस स्थिति में बाह्य प्रयत्नों से हम सवर्णी का ज्ञान करते हैं। बाह्य प्रयत्नों के द्वारा सवर्णी का ज्ञान करना ही दोस्तों आंतरतम्य परीक्षा कहलाती है। बात को समझ गए? हम जानते हैं कि सवर्ण संज्ञा के लिए आभ्यंतर प्रयत्न और उच्चारण स्थान ये समान होने चाहिए, लेकिन जब किन्हीं दो वर्णों के आभ्यंतर प्रयत्न और उच्चारण स्थान समान नहीं है, उस स्थिति में हम बाह्य प्रयत्नों की सहायता लेंगे और हमें वहां पर मान लो आवश्यकता है तो हम बाह्य प्रयत्नों की वहां सहायता लेंगे और उनसे सवर्णी का ज्ञान किया जाएगा, उसी को हम कहेंगे आंतरतम्य परीक्षा। ठीक, तो वहां पर बाह्य प्रयत्नों की आवश्यकता होती है। क्लियर है? आगे चलिए, अगला प्रश्न है 18 नंबर, असंगत का चयन करो। यहां पर है हमारा सवाल, असंगत का चयन करना है। इनमें से आपको छांट कर यह बताना है कि कौन असंगत है। तो बताइए, यह ऑप्शन है, देखिए, ए के भेद 18 होते हैं, री के भेद 12 होते हैं, उ के भेद 18 होते हैं, ओ के भेद 18 होते हैं। एक असंगत है इसमें, यानी कि अशुद्ध, अनुचित या गलत छांटना है। तो इसका सही आंसर है दे, क्योंकि ओ के भेद आपके 18 नहीं होते, ओ के भेद तो मित्रों 12 होते हैं, री के भेद 12 होते हैं, एकदम सही है। ए के 18 होते हैं, ये भी सही है, उ के 18 होते हैं, ये भी सही है, लेकिन हमारा ये वाला गलत है क्योंकि ओ के भेद 12 होते हैं, 18 नहीं होते, इसलिए तो यही आंसर हो जाएगा। आगे चलिए, अधोलिखित में से सही का चयन करें। इनमें से आपको सही का चयन करना है। तो ऑप्शन है ए के 12 भेद, ओ के 12 भेद, आई के 12 भेद, ऑप्शन दे में है सभी। तो सिंपल है दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा दे, यानी कि ये सभी सही हैं। ए के 12 होते हैं एकदम सही, ओ के 12 एकदम सही, आई के 12 एकदम सही, तो सारे ही ऑप्शन सही हैं, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है ना। आगे चलिए 20 नंबर सवाल की तरफ देखते हैं। सवाल है री के भेद होते हैं या फिर री की कुल संख्या संज्ञा कितनी होती है। री की कुल संज्ञा आपको हम बता दें कि एक हमारा वार्तिक है री री वर्णयो मिथा सावर्णम वाच्यम। ठीक है, उससे क्या होते हैं भाई, उससे सवर्ण संज्ञा होती है। क्या होती है? सवर्ण संज्ञा। सवर्ण संज्ञा होने के बाद में यह प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, सवर्ण संज्ञा होने के बाद की स्थिति है, तो वहां पर हम री की संज्ञा कहेंगे, री की हम संज्ञा नाम दे सकते हैं ऐसा। तो री की कुल कितनी संज्ञा हो जाएंगी वहां पर, 12, 18, 30 या 6? बताओ क्या आंसर होगा यहां पर।
तो यहाँ पर दोस्तों आंसर हो जाएगा आपका से, यानी कि तीस आंसर होगा, यहाँ पर तीस माना जाएगा। यहाँ री के भेद तीस माने जाएंगे। क्यों? क्योंकि री और री इन दोनों की सवर्ण संज्ञा हो चुकी है। तो आप जानते हैं कि री के बारह भेद होते हैं और री के अट्ठारह होते हैं, ये दोनों जुड़ जाएंगे क्योंकि ये दोनों सवर्णी हो चुके हैं। तो आप जोड़ सकते हैं बारह और अट्ठारह तीस होते हैं फ्रेंड्स, इसलिए तीस आंसर आएगा।
आगे चलिए।
इक्कीस नंबर सवाल देखते हैं। देखो अत इत्यत्र आकार के भेद होते हैं, यानी अत लिखा हुआ है, इस अत के साथ में आप देखा ए के साथ में तय जुड़ा हुआ है और यहां पर ए के भेद पूछे जा रहे हैं। ऐसी स्थिति में आप क्या करोगे? ऑप्शन देखिए बारह बताने हैं, छह या अट्ठारह या तीस। तो आंसर आपका क्या होगा? तो मैं बता देता हूं, आंसर यहां पर दोस्तों छह होगा, यानी कि बे हमारा एकदम करेक्ट है। ऐसी स्थिति में क्या होता है, यहां पर एक सूत्र है तपरस तत्कालस्य, यानी आपका तत्काल संज्ञा करता है, यानी तय जिसके साथ में जुड़ा हुआ है, समझ रहे ना, तो उसी को ग्रहण करना है हमें। आप जानते होंगे कि ह्रस्व जैसे हमारा ए है, अभी ए तीन प्रकार का होगा, एक तो ह्रस्व, ह्रस्व के छह भेद होते हैं, ह्रस्व के बाद में दीर्घ होता है, दीर्घ के छह, इसके बाद में प्लुत होता है, प्लुत के छह। अब तीनों को जोड़ने पर ही तो अट्ठारह भेद होते हैं ए के। ए के अट्ठारह भेद कैसे होते हैं? ह्रस्व छह प्रकार का, दीर्घ छह प्रकार का, प्लुत छह प्रकार का, टोटल अट्ठारह हो गए। हम आपको कह रहे हैं भाई कि जब तय लग जाएगा तो तय जिस स्वर में लगा हुआ है उसी के भेद गिने जाएंगे, बाकी के नहीं गिने जाएंगे। जैसे हमारा अत है तो अत में आप बताएंगे भाई यहां पर जो तय है वो किसके साथ लग रहा है, ह्रस्व ए के साथ, और ह्रस्व ए के भेद होते हैं छह, तो छह भेद ह्रस्व ए के ही ग्रहण किए जाएंगे, बाकी दो के नहीं लेंगे, यानी दीर्घ और प्लुत के आपको ग्रहण नहीं करने हैं, इसलिए टोटल आपको उत्तर छह ही देना है। समझ गए? यदि ये आ पे लगा होता तय आ तो होता तो यहां पर दीर्घ वाले के हम गिनते, ह्रस्व और प्लुत के छोड़ देते। ऐसे आपको समझना है, ये तय लगने से हुआ है ऐसा।
देखिए फ्रेंड्स, ठीक है ना।
अगला हमारा प्रश्न है बाईस नंबर, देखिए सवाल को देखते हैं एक बार। चलिए दोस्तों अगले सवाल की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस, लोप संज्ञा सूत्र का चयन करो, यानी लोप संज्ञा करने वाले सूत्र का चयन करना है। आपको बताना है कि लोप संज्ञा करने वाला सूत्र कौन सा है। ऑप्शन है तस्य लोप है, अदर्शनम लोप है, सुप्तिंगंतम पदम, या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा, अपना आंसर छांटिए फटाफट दोस्तों। तो इसका मैं आंसर बता रहा हूं, आपने भी सोच लिया होगा। राइट आंसर है आपका बे, अदर्शनम लोप है, ये हमारा आंसर है।
अदर्शनम लोपः सूत्र क्या करता है? संस्कृत में अर्थ सुन लीजिए, प्रसक्तस्यादर्शनम लोप संज्ञम स्यात्, अर्थात जो विद्यमान होने पर भी सुनाई ना दे या दिखाई ना दे उसकी लोप संज्ञा होती है। तो ये लोप संज्ञा करने वाला सूत्र है। और तस्य लोपः उसकी फिर इत संज्ञा करता है। इत संज्ञा के बाद में जिसकी लोप संज्ञा होती है उसका लोप हो जाता है तस्य लोप सूत्र से। इसलिए तस्य लोप सूत्र आपको उत्तर नहीं देना है, ये लोप विधायक सूत्र है। और अदर्शनम लोप आपका लोप संज्ञा सूत्र है, दोनों में अंतर है, ठीक है ना। ऐसी चलें आगे, अगला सवाल देखिए तेईस नंबर, स्वर रहित तो व्यंजन वर्ण समुदाय की संज्ञा होती है, मतलब कौन सी संज्ञा होती है? स्वर रहित व्यंजन वर्ण समुदाय जो होगा हमारा, उसकी कौन सी संज्ञा करेंगे हम? ऑप्शन है संयोग संज्ञा, सवर्ण संज्ञा, पद संज्ञा या फिर संहिता संज्ञा। कौन सी करेंगे बताइए। करेक्ट आंसर है इसका दोस्तों, आपने सोच लिया होगा ना, तो चलो मैं आंसर बता देता हूं। इसको हम कहेंगे संयोग, यानी संयोग संज्ञा होगी। सूत्र है इसका हलोनंतरः संयोग। इसका मतलब होता है अजभिरव्यवहिता हलः संयोग संज्ञा स्युः, अर्थात स्वर रहित व्यंजन वर्ण समुदाय की संयोग संज्ञा होती है। कौन सी होती है? संयोग संज्ञा। जैसे एक हमारा उदाहरण है इंद्र है, इंद्र। अब यहां पर देखिए ने और दे और रे आपस में संयुक्त हो रहे हैं, तो यहां पर जो हमारी संज्ञा होगी वो संयोग संज्ञा होगी। कौन सी होगी मित्रों? संयोग संज्ञा। ऐसे आपको समझना है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब देखिए 24 नंबर हमारा क्वेश्चन है, स्क्रीन पर दिख रहा होगा, प्रश्न को पढ़ते हैं। किस पद में संयोग है, यानी आपको बताना है कि यहां पर संयोग का कौन सा उदाहरण है जहां पर संयोग संज्ञा हो रही है। ऑप्शन है इंद्र है, राष्ट्रम, सरस्वती या फिर सभी में है। बताओ। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों दे, यानी कि सभी में संयोग संज्ञा हो रही है। इंद्र, इंद्र इसमें संयोग संज्ञा हो रही है, राष्ट्रम में संयोग संज्ञा है और सरस्वती में संयोग संज्ञा है। संयोग संज्ञा क्या होती है अभी अभी हमने बताया था कि स्वर रहित व्यंजन वर्ण समुदाय की संयोग संज्ञा होती है। ठीक, आगे चलिए अगला सवाल देखते हैं। 25 नंबर, पद संज्ञा किसकी होती है? पद संज्ञा किसकी होती है? एकदम बहुत ही सिंपल सवाल कह सकते हैं इसको। सुबंत की, तिगंत की, सुबंत तिगंत की या अव्यय की होती है, बताओ। तो हम बता देते हैं दोस्तों, इसका राइट आंसर है सुबंत और तिगंत, यानी कि से वाला आंसर इसका करेक्ट होगा। ठीक है, आपने सूत्र तो पढ़ा होगा, सुप तिंगंतम पदम, अर्थात सुबंतम तिंगंतम चे पद संज्ञम स्यात्, यानी सुबंत और तिगंत शब्दों की पद संज्ञा होती है, ऐसा मतलब है उसका। ठीक है, तो करेक्ट आंसर यही हो जाएगा आपका, क्योंकि पद संज्ञा सूत्र आपको याद है, सुप्तिंगंतम पदम। ठीक है, आगे चलिए, अगला प्रश्न 26 नंबर, निम्न में से पद का चयन करें, यानी आपको पद का चयन करना है, इनमें से कौन सा पद है? राम, सु, लखन, राम है, पद बताना है पद। तो राइट आंसर है इसका दे, यानी राम है जो लिखा हुआ है ये हमारा पद है, बाकी हमारे पद नहीं है। जैसे राम लिखा हुआ है ये पद नहीं है, लखन पद नहीं है, सु हमारा पद नहीं है। मैंने अभी अभी कहा कि पद कौन सा होता है। पद हम उसको कहते हैं जिसमें या तो सुबंत प्रत्यय लगे हों या तिगंत प्रत्यय लगे हों। दोस्तों तिगंत प्रत्यय धातु में लगते हैं और सुबंत प्रत्यय हमारे शब्दों में लगते हैं। तो यहां पर आप देखेंगे कि राम जो शब्द है यहां पर आपका सुबंत प्रत्यय लगा हुआ है, यानी राम में सु जोड़ करके हमने बनाया है, फिर हमारा सु में से से बचता है, फिर से का विसर्ग बन जाता है। तो इसका मतलब हो गया कि यहां पर सुबंत है, ये सुप प्रत्यय लगा हुआ है और सुप प्रत्यय लग जाने पर वो पद हमारा बन जाता है। ठीक, बाकी में नहीं लग रहे तो बाकी हमारे पद नहीं हैं, ऐसे आपको समझना है। और सु हमारा पद नहीं है, ठीक है ना, ये हमारा क्या है, प्रत्यय है। आगे चलिए 27 नंबर क्वेश्चन, सर्वनाम स्थान संज्ञा होती है, यानी सर्वनाम स्थान संज्ञा किसकी होती है, ये हमारा प्रश्न है, तो आपको बताना है। चलिए, सु औ, जस अम, आउट या फिर सभी की, बताओ। तो इसका आंसर बताना है दोस्तों, आपने सोच लिया होगा और मैं आंसर बता रहा हूं, इसका करेक्ट आंसर है दे, यानी सर्वनाम स्थान संज्ञा हमारे पांच प्रत्ययों की होती है। जो हमारे शुरू के पांच प्रत्यय हैं, सु, औ, जस, अम, आउट, ये पांच हो गए, इनकी होती है हमारी सर्वनाम स्थान संज्ञा। ऐसे आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। 28 नंबर क्वेश्चन, असंगत का चयन करो। आपको इनमें से असंगत का चयन करना है, यानी गलत का चयन करना है, अशुद्ध का चयन करना है। ऑप्शन नंबर एक है यचिभम, इससे होती है भय संज्ञा, बिल्कुल करेक्ट है दोस्तों, इससे भय संज्ञा होती है, एकदम सही है। इसके बाद में ऑप्शन नंबर दो है हमारा, देखिए सुड नपुंसक, सुड नपुंसकस्य, और आगे लिखा हुआ है सर्वनाम स्थान संज्ञा, ये भी हमारा एकदम करेक्ट है, इससे भी सर्वनाम स्थान संज्ञा होती है। आगे चलो, एक वचनम संबुद्धि, इससे होती है संबुद्धि संज्ञा, ये भी हमारा एकदम करेक्ट आंसर है। और लास्ट में लिखी हुई है हमारी दाधा ग्वदाप, इससे है हमारी घ संज्ञा, ये गलत है, यही आंसर हो जाएगा। ये हमारा गलत है, ये हमारा असंगत है। असंगत इसलिए है क्योंकि दादा गोदाप जो हमारा सूत्र है उससे हमारी घू संज्ञा होती है फ्रेंड्स। कौन सी होती है? घू संज्ञा। और घ संज्ञा जो होती है वो होती है तरप तमपौ घ, तरप तमपौ घ सूत्र से होती है, यानी तरप और तमप प्रत्ययों की होती है घ संज्ञा, ठीक है ना। तो ये हमारा असंगत हो जाता है फ्रेंड्स। क्लियर सबके? चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
सवाल है उनतीस नंबर।
व्याकरण शास्त्र में इत संज्ञा के कितने सूत्र वर्णित हैं? आपको इत संज्ञा के सूत्र बताने हैं कितने वर्णित हैं, ठीक है। ऑप्शन है आपके पांच, छह, सात, आठ। तो इत संज्ञा के टोटल जो सूत्र हैं दोस्तों छह हैं, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा एकदम करेक्ट हो जाता है। कितने सूत्र हैं? छह सूत्र हैं। अब छह सूत्रों के मैं नाम बता देता हूं जिससे थोड़ा अंदाजा रहेगा आपको। पहला है इसमें उपदेश जनुनासिक इत, दूसरा है हलंत्यम, तीसरा है आदिर यी टुडवह, और इसमें फिर हमारा चौथा है शह प्रत्यस्य, पांचवा है हमारा लशक्व तद्धिते, और छठवा है चूटू। ये हमारे छह सूत्र होते हैं, ठीक है ना। एक आध सूत्र और भी हैं, वार्तिक वगैरह हैं, लेकिन हमारे जो मुख्य व्याकरण शास्त्र में हमारे सूत्र हैं वो छह हैं, जो हमने छह के नाम बता दिए हैं। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीस, कौन सा सूत्र इत संज्ञा से संबंधित नहीं है? इत संज्ञा से संबंधित नहीं है वो आपको छांटना है। ऑप्शन है वीर प्रक्तस्य, चूटू, हलंत्यम, आदिर टुडवह। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ए, वीर प्रक्तस्य। वीर प्रक्तस्य, हालांकि ये भी हमारा सूत्र है इत संज्ञा वाला, लेकिन जो मेन हमने व्याकरण शास्त्र में सूत्र बताए उनके बारे में आपको यहां सोचना है। वो सूत्र हमारा नहीं है ये, क्योंकि चूटू आता है बिल्कुल, हलंत्यम है, आदिर ये टूडवा है, ये तीनों है, लेकिन ये हमारा मेन छह सूत्रों में नहीं आता, इसलिए यही आंसर करना है आपको। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर इकतीस, डुक्रिय धातु में डू की इत संज्ञा होती है। डुक्रिय धातु में डू की इत संज्ञा किससे होती है फ्रेंड्स, ये आपको बताना है इसमें। तो चूटू से होती है क्या, हलंत्यम से होती है क्या, आदिर ये टुडवा सूत्र से होती है क्या, लशक्व तद्धिते से होती है क्या, बताओ किससे होती है।
तो इसका राइट आंसर है आपका से। इससे हो, होती है हमारी आदिर ये टू डबा सूत्र से हमारी इसकी होती है संज्ञा। इसका सूत्र का अर्थ होता है उपदेश अवस्था में धातु से पूर्व में विद्यमान ये टू डू की संज्ञा हो जाती है, ऐसा इसका अर्थ होता है। ठीक, आगे चलिए, आगे हमारा क्वेश्चन है बत्तीस नंबर। एक वर्ण वाला प्रत्यय कहलाता है जिसमें केवल एक वर्ण होता है, ऐसा प्रत्यय क्या कहलाता है, ये आपको बताना है दोस्तों। ऑप्शन है अवसान, अपृक्त, संयोग, विभाषा। बताओ क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा, इसको कहते हैं अपृक्त। आंसर नंबर बे करेक्ट है, अपृक्त। एक सूत्र चलता है अपृक्त एकाल प्रत्यय। इसका मतलब है एक वर्ण वाला जो प्रत्यय होता है ना, उसको हम अपृक्त कहते हैं, अपृक्त। यही आपको समझना है। आगे चलिए तैतीस नंबर सवाल। दा और धा धातु की संज्ञा होती है, इसमें दाप धातु को छोड़ करके हमें समझना है। दा और धा धातु की कौन सी संज्ञा होती है? घ संज्ञा, घु संज्ञा, घी संज्ञा या नदी संज्ञा? बताइए कौन सी संज्ञा होगी? तो आंसर हो जाएगा हमारा घु संज्ञा। बे आंसर करेक्ट है। और सूत्र है इसका दाधा घुआ दाप, हमने आपको पहले ही बता दिया, ठीक है। उससे होती है घू संज्ञा, और किसकी होती है? दा और धा की, दाप धातु को छोड़ करके। अब चलिए सेकंड लास्ट क्वेश्चन है हमारा, आगे देखते हैं। हमारे दो सवाल और बचे हुए हैं। चौंतीस नंबर सवाल स्क्रीन पर है। तरप व तमप प्रत्ययों की संज्ञा होती है। तरप और तमप की कौन सी संज्ञा होती है? घी संज्ञा, घ संज्ञा, घी या उपधा। ये घी दोबारा रिपीट हो गया, कोई बात नहीं है। तो आपको आंसर बताना इसमें क्या होगा। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों बे, यानी कि घ संज्ञा होती है। मैंने अभी पहले बताया था कि तरप तमपौ घ एक सूत्र है हमारा, उससे तरप और तमप प्रत्ययों की घ संज्ञा होती है। ऐसा आपको आज के सेशन का लास्ट सवाल है पैंतीस नंबर।
अब चलिए दोस्तों समझना।
सवाल को पढ़ते हैं। लक्ष्मी, स्त्री, वधु आदि शब्दों की संज्ञा होती है। इन शब्दों की कौन सी संज्ञा होती है फ्रेंड्स? ऐसे आपको बताना है। घी संज्ञा, नदी संज्ञा, घ संज्ञा या फिर टी संज्ञा, बताओ। तो इसका राइट आंसर है बे, यानी इन सब की नदी संज्ञा होती है फ्रेंड्स। कौन सी? नदी संज्ञा। और नदी संज्ञा का आप सूत्र आप जानते होंगे, युस्त्राख्यौ नदी, ठीक है, ङिति ह्रस्वश्च उससे भी होते हैं। तो युस्त्राक्षव नदी सूत्र जो है ये कहता है कि ईदंत और उदंत नित्य स्त्रीलिंग शब्दों की नदी संज्ञा होती है। ये दोस्तों स्त्रीलिंग शब्द हैं और ईदंत उदंत भी हैं, इसलिए यहाँ पर नदी संज्ञा हो जाती है। फ्रेंड्स, हमने आपको यहाँ पर 35 प्रश्न बताए, बहुत ही आसान तरीका से आपको समझाए, एकदम सरल रूप में आपको बताने का प्रयास किया है। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आए होंगे और आपके लिए निश्चित रूप से हेल्पफुल रहेंगे। ऐसे ही आपको आगे जो हमारा टॉपिक है, जैसे संधि का टॉपिक रहेगा तो मैं संधि के मोस्ट इंपॉर्टेंट बताऊंगा 30-40 प्रश्न, जिसमें से आपको मिल जाएंगे क्वेश्चन, ठीक है। और पहले जो आ गए हैं उनको भी मैं सॉल्व करवाऊंगा, जिससे कि आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और आपको पता चल जाएगा कि किस तरह के सवाल बन सकते हैं। आपने पढ़ तो सब कुछ लिया, लेकिन किस टॉपिक में कौन-कौन से प्रश्न बन सकते हैं, उनका आंसर कैसे आपको पता लगाना होता है, ये भी समझ हमारे अंदर विकसित होनी चाहिए, ठीक है। कंपटीशन के लिए ये भी बहुत ही आवश्यक होता है। तो इस तरह से दोस्तों आज का सेशन कंप्लीट हो जाता है। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। लास्ट में आपसे वही रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करके जाना है और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना यार, और कमेंट में आप कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कोई भी आपका डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो हमसे आप कमेंट में, अ, ये पूछ सकते हैं, निश्चित रूप से आपको जवाब मिलेगा दोस्तों। चलिए अगली क्लास में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय तु भारतम, जय तु संस्कृत।